नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं post office kisan vikas patra के बारे में। kisan vikas patra को दोस्तों 2011 में डिसकंटिन्यू कर दिया गया था, लेकिन 2014 में लेकिन 2014 में फिर से पोस्ट ऑफिस ने kisan vikas patra को शुरू कर दिया। तो इस वीडियो में दोस्तों हम kisan vikas patra के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस वीडियो में हम दोस्तों जानेंगे कि कौन-कौन लोग इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं, इस स्कीम का डिपॉजिट लिमिट क्या है, कितना पैसा मैक्सिमम इसमें जमा कर सकते हैं, इसका ब्याज दर कितना है, अगर इस स्कीम को हम समय से पहले बंद करना चाहते हैं तो उसके नियम क्या हैं, इस स्कीम में हमको लोन कैसे मिलेगा, अगर कोई पर्सन इस स्कीम में ऑनलाइन इन्वेस्ट करना चाहता है या किसी का पहले से खाता है वो ऑनलाइन क्लोज करना चाहता है तो उसका प्रोसेस क्या है। 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख इतने रुपए जमा करने पर दोस्तों कितना ब्याज मिलेगा। और साथ में दोस्तों हम यह भी जानेंगे कि इसमें टीडीएस अगर कटेगा तो टीडीएस कितना कटेगा इसके ब्याज पे। उसके अलावा दोस्तों हम इसमें आपको बताएंगे कि kisan vikas patra में इन्वेस्ट कैसे करना चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिए। और, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि कौन-कौन लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, कौन-कौन लोग इसमें खाता खोल सकते हैं। तो कोई भी पर्सन अपने नाम से दोस्तों सिंगल अकाउंट खोल सकता है। ज्वाइंट अकाउंट 3 लोगों के साथ मिलकर इसमें किया जा सकता है इन्वेस्ट, जैसे पति पत्नी और अपना बेटे के साथ मिलकर इसमें ज्वाइंट अकाउंट खोला जा सकता है। अगर किसी पर्सन को अपने माइनर बच्चे के नाम से अकाउंट खोलना है इसमें, तो माइनर बच्चे के नाम से भी इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। अगर कोई माइनर बच्चा है, उसकी उम्र 10 साल से ज़्यादा है, तो उस बच्चे के अपने नाम से भी इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। डिपॉजिट लिमिट की बात करें दोस्तों तो मिनिमम डिपॉजिट करने का जो लिमिट है वो 1000 रुपये है, यानी कि कम से कम आपको 1000 रुपये का kisan vikas patra परचेज करना पड़ेगा और इसमें मैक्सिमम जमा करने की कोई भी लिमिट नहीं है, यानी कि आप 1 लाख भी कर सकते हैं, 10 लाख भी कर सकते हैं, 1 करोड़ भी कर सकते हैं, इसमें कोई भी लिमिट नहीं है। आप इसमें जितना भी अकाउंट खोलेंगे वो 100 के मल्टीपल में होगा। KVP में अकाउंट खोलने की कोई निश्चित संख्या भी नहीं है दोस्तों, आप एक अकाउंट भी खोल सकते हैं, 2 अकाउंट, 10 अकाउंट, 50 अकाउंट, आप जितना चाहे उतना KVP में अकाउंट खोल सकते हैं, इसकी कोई निश्चित संख्या नहीं है। इसके दोस्तों ऑनलाइन और ओपनिंग और क्लोजिंग प्रोसेस की बात करें तो आप डीओपी के इंटरनेट बैंकिंग यानी पोस्ट ऑफिस का जो भी इंटरनेट बैंकिंग है उससे आप इसमें दोस्तों उसमें लॉगिन करके इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो डीओपी का इंटरनेट बैंकिंग दोस्तों आपको तभी मिलेगा जब आपका पोस्ट ऑफिस में कोई सेविंग्स अकाउंट होगा। अगर आपका पोस्ट ऑफिस में सेविंग्स अकाउंट है तो यूजर आईडी पासवर्ड डाल के आप इसमें लॉगिन करके KVP अकाउंट खोल सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन करने पर दोस्तों आपको यहाँ पे closure of KVP account, open a KVP account दोनों का यहाँ पे ऑप्शन दिखता है। अगर आपका पहले से KVP अकाउंट है तो यहाँ से आप क्लोज कर सकते हैं।
और अगर आप नया खाता खोलना चाहते हैं kvp का तो आप यहाँ से जाके इसको ओपन भी कर सकते हैं। ब्याज दर की बात करें दोस्तों तो kvp का जो वर्तमान में ब्याज दर है वो सात दशमलव पाँच प्रतिशत है। इसका ब्याज दर दोस्तों एनुअली कंपाउंड होता है, लेकिन जो पूरा पैसा मिलता है वो मैच्योरिटी के बाद मिलता है, यानी कि बीच में आपको कोई भी ब्याज नहीं मिलेगा, सारा मैच्योरिटी के बाद मिलेगा। चूँकि दोस्तों यह एनुअली कंपाउंड होता है तो इसलिए इसका एक्यूमुलेटेड इंटरेस्ट अगर देखें तो दस दशमलव चार तीन प्रतिशत होता है। कैसे होता है वो आइए देखते हैं। क्योंकि दोस्तों इसका मैच्योरिटी पीरियड होता है वो नौ साल सात महीने, यानी कि इसमें अगर कोई भी आप अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं तो 115 महीने यानी कि नौ साल सात महीने में डबल हो जाता है। चाहे आप कितना भी अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे वो नौ साल सात महीने में आपका पैसा डबल हो जाएगा। इसलिए इस स्कीम का जो इंटरेस्ट रेट है वो दस दशमलव चार तीन प्रतिशत हो जाता है। चूँकि दोस्तों यह स्कीम काफ़ी लंबा है तो इसके प्रीमेच्योर क्लोजर को जान लेते हैं। दस साल का स्कीम है तो इसमें प्रीमेच्योर क्लोजर का रूल तो जानना ही पड़ेगा। तो प्रीमेच्योर क्लोजर की बात करें दोस्तों तो kvp को कभी भी प्रीमेच्योर किया जा सकता है, लेकिन इसमें कोई पेनल्टी नहीं लगती है। किन किन शर्तों पर पेनल्टी नहीं लगती है दोस्तों कि kvp को आप दो महीने, दो साल छः महीने बाद क्लोज करते हैं को बिना पेनल्टी कहीं आप kvp को क्लोज कर सकते हैं। दो साल छः महीने से पहले दोस्तों आप kvp को क्लोज नहीं कर सकते हैं, हालांकि कुछ शर्तों में आप क्लोज कर सकते हैं। अगर सिंगल अकाउंट है और अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है उस कंडीशन में आप इसको क्लोज कर सकते हैं, या ज्वाइंट अकाउंट है तो उसमें से अगर किसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो भी आप इसको प्रीमेच्योर क्लोज कर सकते हैं। या फिर आपने कहीं लोन लिया है या प्लेज किया है तो वहाँ से अगर लोन नहीं चुकाते हैं, फोरफीच हो जाता है तो उस कंडीशन में इसको क्लोज किया जा सकता है। या फिर जब किसी कोर्ट से ऑर्डर आता है तब इसको प्रीमेच्योर क्लोज किया जा सकता है। उसके अलावा दोस्तों ढाई साल से पहले किसी भी कंडीशन में इसको क्लोज नहीं किया जा सकता है। जैसा कि मैंने बताया दोस्तों कि इसमें पैसा डबल हो जाता है नौ साल सात महीने में। तो मैच्योरिटी वैल्यू की बात करें तो अगर आप एक लाख रुपया इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो नौ साल सात महीने में आपको एक लाख रुपया ब्याज मिलेगा, यानी कि आपका पैसा कुल मिला के हो जाएगा दो लाख रुपये। एक लाख रुपया इन्वेस्ट किए और आपको दो लाख रुपये मिलेगा। उसी तरह से दोस्तों अगर इसमें आप पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं, उसी तरह से दोस्तों अगर आप इसमें पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो फिर इसमें आपको पाँच लाख रुपया ब्याज मिलेगा नौ साल सात महीने में, और नौ साल सात महीने में आपका पैसा दस लाख हो जाएगा। दो लाख इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा नौ साल सात महीने में चार लाख हो जाएगा। तीन लाख करेंगे तो छः लाख हो जाएगा। इस चार लाख करेंगे तो आठ लाख हो जाएगा। यानी कि आप इसमें जितना भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो नौ साल सात महीने में आपका पैसा सब डबल हो जाता है। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि इसमें इन्वेस्ट कैसे करना है। kvp scheme दोस्तों बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी स्कीम है।
अगर आप बच्चों के फ्यूचर के लिए इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छी स्कीम है। आप प्रत्येक महीना जितना भी आपसे संभव हो सके एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, प्रत्येक महीना पाँच हज़ार का kvp लीजिए। अब प्रत्येक महीना उसको एकदम कंटिन्यू लेते रहिए। चार पाँच साल तक लगातार पाँच चार पाँच पाँच हज़ार का जैसे आप आरडी में इन्वेस्ट करते हैं, ऐसे ही अगर पाँच पाँच हज़ार का आप kvp प्रत्येक महीना आरडी की तरह परचेज करते रहे तो दस साल के बाद दोस्तों आपको फिर सोचना नहीं पड़ेगा। दस साल के बाद आपको प्रत्येक महीना फिर दस दस हज़ार रुपया मिलते रहेगा, जो कि आरडी से काफ़ी ज़्यादा होता है दोस्तों। मनी बैक का स्कीम में बहुत सारे जो इंश्योरेंस पॉलिसी होती है इसी तरह से आपको बेचा जाता है। उसमें भी आपको एक कुछ पैसे जमा कीजिए और एक दो साल के बाद छोड़ के दस से ग्यारह साल के बाद आपको उससे दुगना पैसा आपको दिया जाता है। तो उससे बेहतर है कि आप दोस्तों kvp परचेज करें। अगर आपको बीच में ज़रूरत पड़ती है तो इसमें ब्रेकिंग का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, आप ढाई साल के बाद इसको ब्रेक भी कर सकते हैं। तो उस लिहाज से देखें दोस्तों तो बच्चों के फ्यूचर के लिए भी kvp काफ़ी अच्छी स्कीम है। तो आइए फिर जानते हैं दोस्तों कि लोन का क्या प्रोसेस है, इसमें लोन कैसे मिलता है। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि पोस्ट ऑफिस डायरेक्टली लोन नहीं देती है, लोन किसी किसी को प्रोवाइड नहीं करती है। लेकिन अगर आपको पोस्ट ऑफिस में kvp अकाउंट है तो उसको आप किसी भी बैंक में एज ए सिक्योरिटी प्लेज करके लोन ले सकते हैं। आरबीआई का कोई भी शेड्यूल्ड बैंक है या कोऑपरेटिव बैंक है या फिर हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है, वहाँ आप इसको प्लेज कर देंगे, उस वहाँ पे आप एज ए सिक्योरिटी इसको जमा कर देंगे तो उसके अगेंस्ट में आपको लोन मिल जाएगा। लोन कितना मिलेगा दोस्तों ये आपके साथ बैंक का रिलेशन पे निर्भर करता है, लेकिन मैक्सिमम लगभग 80% जितना भी आपका प्रिंसिपल वैल्यू है उसका 80% तक आपको लोन मिल जाता है। टीडीएस और टैक्स सेविंग की बात करें दोस्तों तो इसमें इन्वेस्ट करने पर आपको 80C के तहत टैक्स सेविंग में छूट नहीं मिलती है और इसका जो ब्याज भी होता है दोस्तों वो नॉर्मल टीडीएस रेट उस पर अप्लीकेबल होता है। आपका इसमें जितना भी ब्याज मिलेगा वो आपके इनकम टैक्स में शो करेगा कुल आय में, जितना भी आय होता है उसमें से आपको ये ब्याज उसमें जुड़ के दिख जाएगा। तो इस पर नॉर्मल टीडीएस रेट अप्लीकेबल होता है। तो इस तरह से दोस्तों kvp के बारे में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आई है। अगर दोस्तों आप भी और इसी तरह की और भी फाइनेंशियल जानकारी चाहते हैं तो अगर आपने अभी तक हमारा channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई वीडियो बनाए तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए उसमें।